यूपी के कानपूर में हादसा तेज रफ्तार कार ने स्कूटी को मारी टककर महिला की मौद कानपूर के किद्वई नगर में हादसा हुआ है वहाँ एक नाबालिग लड़का कार चला रहा था और स्टंट दिखा रहा था उससे कार संभल नहीं पाई और उसने एक स्कूटी सवार महिला और बच्ची को टककर मार दिए इस हादसे में महिला की मौथ हो गई और बेटी की हड़ी टूट गई हादसे का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है खाना की दोई नगर पे एक मुकादमा पंच्कित हुआ जिसमें से एक कार सवार चालक के द्वारा एस्कूटी पे टकर मारी गए थी टकर के दोरान उस पे जो बैठे हुगे तो वहां पे गायल हो गई उनको तत्काल जो है वहां से एक अस्पिताल में भरती कराएगा वहा जो तहीर दे गए थी बीएनेस के जो सुसंगत हारा है भराओ के तहां मुकालमा पंच्कित कर लिया गया है और जो गाड़ी नंबर है वह गाड़ी का नंबर हमारे पस गया तो गाड़ी जो है पुलिस पहरासत में और इसमें जो एक अन्न जो उनकी बच्ची थी वह भी इ इसमें से जो चालक था उसे पुलिस इरासत में ले लिया गया है वह भी नाबालिग है जो अभी तक जो हमें जनकारी हांसिक हुए उसमें 17 साल है उसके कीटा जी को भी पुलाया गया है और उनके कादर सरी पूस्ताच की जारे कि गाड़ी से किसके नाम से रिस्टर्ड है और इसमें जो दारा जो लगी है उसे अरा में बीजेख रहे है कि जो दारा भी है इसमें हम परिवटिष करेंगे है张 के आपके चैनल के माथ्यम से हम ये एक आश्यूद को सभी लोगों से मेंभी अपील करने करने कि आते हैं कि अपने जो नाबालिक बच्चे हैं जिनके पास वैलिड डावी लाइसेंस नहीं है उनको जह क्रिपका गाड़ी चलाने के लिए ना जो उनकी जान तो कर्वाई करेंगे ताकि आगे कोई भी बटी इस तरीके के कृत्य करने से हिसे माबाट से कुछ करवाई करने तुछ लाएंक, नाबालिक प्रिध के लिए जो गाड़ी जो किसमें हिरासत भॉर झाल झाल